जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों, इससे पहले मैंने Oppo Realme में free font free theme use करने के लिए बहुत सारी वीडियोस बनाई थी, बट अभी यहाँ पे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत से लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि भाई Realme UI 1.0 और 2.0 में ये ट्रिक्स जो है वर्क नहीं कर रही है। तो इसका रीज़न भी बताऊंगा और कैसे इसे बाईपास करना है ये भी। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो भाई यहाँ पे आपके पास दो चीज़ होना सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। पहले तो Theme Store, क्योंकि यहाँ पे थीम यहीं से अप्लाई करेंगे, और IMod Pro, यहाँ पे दोनों का यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन है, मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। पहले तो हम IMod Pro के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो 1.3.4 जो है इसका लेटेस्ट वर्जन है। अगर आपके पास रखा हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसके लिंक मिल जाएगी। इसके दोस्तों अलावा यहाँ पे जो Theme Store है, इसके बाद दोस्तों Theme Store को लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पे ऐप इन्फो में आपको चले जाना है और यहाँ पे आपके पास कोई भी वर्जन हो 6.5 या फिर 7.3 वगैरह, तो यहाँ पे आपको ये टू डॉट जो है इस पर टैप करना है और यहाँ पे इंस्टॉल अपडेट का ऑप्शन है और इस अपडेट को यहाँ पे आपको इंस्टॉल कर देना है। क्योंकि दोस्तों मोस्टली जो प्रॉब्लम आ रही है वो Theme Store के अपडेटेड वर्जन की वजह से ही आ रही है। यहाँ पे दोस्तों आपको इसको इंस्टॉल करने के बाद आप देखोगे तो 6.5 या जो भी आपके मोबाइल का, जैसे Realme UI 2.0 में 7.3 आता है और Realme UI 1.0 में 6.5 आता है, ऐसा आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगी। यहाँ पे दोस्तों Theme Store 7.3.1 वाला आपको एक अपडेट दिखेगा, फाइल डाउनलोड कर लेनी है और इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। याद रखिएगा दोस्तों, जो भी Theme Store है उसे इंस्टॉल करने के बाद आपको इस Theme Store को इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे दोस्तों अगेन से ऐप इन्फो में अगर आप जाते हो तो आप देख सकते हो 7.3.1 वाला ये वाला Theme Store इंस्टॉल हो जाएगा। बस दोस्तों प्रोसेस पूरी हो जाती है। यहाँ पे अब आपको Theme Store में चले जाना है और Theme Store में जाने के बाद आपको अपनी फेवरेट थीम इंस्टॉल कर लेनी है। तो यहाँ पे बहुत सारी थीम्स अवेलेबल है, जो कि यहाँ पे पेड थीम है, ये वाली सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो 35 रुपीज़ की ये थीम है, द मीनिंग ऑफ ट्रैवल। और यहाँ पे दोस्तों इसे ट्राई मी के ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है, ये फटाफट से इंस्टॉल हो जाएगी। और यहाँ पे दोस्तों 5 मिनट का ट्रायल वाला आपको देखने को मिलेगा एरर, एरर नहीं एक्चुअल में यहाँ पे सेटिंग है, 5 मिनट आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों इसे बाईपास कैसे करना है, आपको लेटेस्ट वाले IMod Pro में चले जाना है, जो कि आपने इंस्टॉल किया। ऊपर आपको एक ब्लू कलर का टिक दिख रहा होगा, इसे आपको 2-3 बार टैप करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो परमानेंटली एक्टिवेटेड का यहाँ पे मैसेज आ जाता है। इसका मतलब दोस्तों ये है कि जो ये थीम है परमानेंटली एक्टिवेटेड हो गई है। मैं आपको रीओपन करके यहाँ पे दिखा देता हूँ।
मी माई रिसोर्सेज में अगर हम जाते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो थीम अप्लाई है दोस्तों डिफ़ॉल्ट थीम अप्लाई है जो कि सिस्टम से प्रोवाइड की गई है, लेकिन यहाँ पे हम थीम यूज़ कर रहे हैं जो कि हमने यहाँ पे प्रीमियम पेड थीम इंस्टॉल की है। तो यहाँ पे दोस्तों जो IMod Pro के थ्रू ये जो मेथड है परमानेंटली यहाँ पे अप्लाई हो जाती है और यहाँ पे फाइव मिनट का ट्रायल वाला जो इशू है आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। बस दोस्तों आपको लेटेस्ट वाला IMod Pro install कर लेना है और जो Theme Store यहाँ पे मैंने प्रोवाइड किया गया है वो इंस्टॉल कर लेना है। Realme UI 1.0, 1, 2.0 किसी में भी आपको ये एरर देखने को नहीं मिलेगा। इवन दोस्तों ओप्पो का जो ColorOS 11 है या फिर ColorOS 7 किसी में भी आपको ट्रायल वाला जो एरर है नहीं देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप चाहो तो फॉन्ट भी यूज़ कर सकते हो, फॉन्ट को भी आप फ्री में अप्लाई कर सकते हो। बस अगेन से दोस्तों आपको यही ट्रिक अप्लाई कर लेनी है। दोस्तों Realme Oppo के रिगार्डिंग और भी कोई क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछ लीजिएगा या फिर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, बोलते रहिए वंदे मातरम।